Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 3.4 से क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे। Write all the numbers less than 100 which are common multiples of 3 and 4। 3 और 4 के common multiples आपको बताने हैं और जो कि 100 से कम होने चाहिए। तो पहले हम common multiples ही देखते हैं 3 और 4 के क्या होंगे। तो मल्टीपल्स ऑफ 3, मल्टीपल्स ऑफ 3 वो नंबर होंगे जो 3 के टेबल में आते हैं। जैसे 3 वन ज़ा थ्री हो गया, थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया, थ्री थ्री ज़ा नाइन हो गया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो गया, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन हो गया, एंड सो ऑन। टेबल कभी खत्म नहीं होता तो मल्टीपल भी कभी खत्म नहीं होते हैं। अब मल्टीपल्स ऑफ 4 लिखते हैं हम, तो मल्टीपल्स ऑफ 4 यानी 4 के टेबल में आने वाले नंबर्स, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड सो ऑन। अब यहां पे हमसे वो मल्टीपल्स पूछे हैं जो 3 और 4 के common multiples हो और 100 से छोटे हो। यानी हम जब 3 के टेबल को और, और आगे तक बढ़ाएंगे ना, बढ़ाते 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 चले ही जाएंगे तो हम लास्ट में, अ, 99 पे पहुंच जाएंगे, क्योंकि 3 के टेबल में 99 आता है। ऐसी 4 का टेबल भी करेंगे हम कहीं ना कहीं तक, तो वहां भी हम किसी नंबर तक पहुंच जाएंगे। वो हमें पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। हमें क्या है कि सबसे पहले हमें इनका पहला कॉमन मल्टीपल पता चल जाना चाहिए। अगर पहला नंबर पता चल गया, उसके हिसाब से सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ जो मल्टीपल्स आएंगे वो हमें अपने आप पता चल जाएंगे। तो इसमें जो फर्स्ट कॉमन मल्टीपल है पहले मैं वो लिखता हूं। तो फर्स्ट कॉमन मल्टीपल यानी पहला ऐसा नंबर जो दोनों टेबलों में आ रहा है, तो वो क्या है देखिए, 3 6 9 12 4 8 12, ये 12 आ गया। 12 जो है पहला कॉमन मल्टीपल है और ये सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल है जिसे हम एलसीएम भी बोलते हैं। तो फर्स्ट कॉमन मल्टीपल हो गया है 12। अब जो सेकंड नंबर होगा ना वो होगा 12 का डबल, यानी 12 टू ज़ा ट्वेंटी फोर, समझे, ये सेकंड कॉमन मल्टीपल होगा। और जो थर्ड होगा वो होगा ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स। अगर आप इस टेबल को बढ़ाते हुए चले जाएंगे तो आपको सेकंड कॉमन मल्टीपल 24 ही मिलेगा। अब ये आपको लिखने हैं 100 से कम तक, यानी लेस देन 100 तक करने हैं, तो मैं इसको आगे तक लिखता चला जाता हूं। अब सिंपली आपको 12 का टेबल ही लिखना है यहाँ पे। तो ट्वेल्व फोर ज़ार फोर्टी एट हो गया, ट्वेल्व फाइव ज़ार सिक्सटी हो गया, और ट्वेल्व सिक्स ज़ार सेवेंटी टू हो गया, और ट्वेल्व सेवन ज़ार एट्टी फोर हो गया और ट्वेल्व एट ज़ार नाइन्टी सिक्स हो गया और ट्वेल्व नाइन ज़ार वन हंड्रेड एट हो गया। अब हमसे क्वेश्चन में कहा है कि सौ से छोटे लिखने हैं, दैट मीन्स ये हमें नहीं लेना है, ये वाला वन हंड्रेड एट हमें नहीं चाहिए, हमें सौ से कम चाहिए। तो ये फर्स्ट कॉमन मल्टीपल हुआ, ये सेकंड कॉमन मल्टीपल हुआ, फिर ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स, ये सेवन्थ और ये एट्थ। तो सौ से कम ट्वेल्व से शुरू हुआ पहला कॉमन मल्टीपल और मल्टीपल्स लिखते चले गए तो 96 वो लास्ट मल्टीपल है इन दोनों का जो 100 से पहले पहले आ रहा है। तो ये हमारे आंसर्स हैं, ये जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं ना ये नंबर्स, आपको क्वेश्चन ये इसी तरह से करना है। तो आंसर आपके हुए twelve, twenty four, thirty six, forty eight, sixty, seventy two, eighty four और नाइन्टी सिक्स। तो यहाँ पे क्वेश्चन में मेरा समझाने का मतलब ये है कि मल्टीपल्स की कोई लिमिट नहीं होती, मल्टीपल्स कभी ख़त्म नहीं होते हैं और कॉमन मल्टीपल्स की भी कोई लिमिट नहीं होगी, क्योंकि जब टेबल चलता ही रहेगा आगे तक तो कॉमन मल्टीपल भी आते रहेंगे। लेकिन वो सारे निकालने के लिए आपको पूरा का पूरा टेबल बहुत आगे तक लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। आप पहला कॉमन मल्टीपल निकाल लीजिए, उसके बाद उसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो अगला कॉमन मल्टीपल आ जाएगा। अब जब इसे आप टेबल को करते हुए चले जाएंगे ना तो नेक्स्ट नंबर आपको यहाँ पे सेम ट्वेंटी फोर ही दिखाई देगा इन दोनों के टेबलों में। फिर इस टेबल को आप बढ़ाते चले जाएंगे तो नेक्स्ट आपको सेम नंबर थर्टी सिक्स ही दिखाई देगा यहाँ पे। तो पूरा टेबल लिखने की जरूरत नहीं है, पहला कॉमन मल्टीपल लिख लिया, उसके बाद टू थ्री फोर फाइव सिक्स से करते हुए चले जाइए, जितने आपको कॉमन मल्टीपल्स चाहिए वो सारे आ जाएंगे। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।